नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सिद्धांत। Olympic Study में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं सभी लोग स्वस्थ होंगे, व्यस्त होंगे, ग्राम पंचायत एग्जाम की प्रिपरेशन अच्छे ढंग से कर रहे होंगे। सो फ्रेंड्स, जो भी छात्र इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं और इस परीक्षा को लेकर सीरियस हैं, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग चैनल से जुड़ जाएं। यहाँ पर कंप्लीट कंटेंट आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है, जिसमें हम लोग पंचायती राज व्यवस्था को कवर कर रहे हैं, कंप्यूटर को भी कवर कर रहे हैं और यूपी स्पेशल टॉपिक को कवर कर रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे जो कंटेंट दिया जा रहा है वो most important topic and researched content है। ऐसा नहीं कि यहाँ पे पीपीटी और लाइव क्लास के माध्यम से आपको बस हवा में घुमाया जा रहा है। जो भी चीज़ें आपको दी जा रही हैं बहुत अच्छे से रिसर्च करके बेस्ट कंटेंट आपके सामने रखा जाता है। ठीक है, कैसे पढ़ना है, क्या तरीका है, आइए स्ट्रेटजी पे बात कर लेते हैं। देखिए, आपको पता है कि पंचायती राज व्यवस्था 65 मार्क्स का है, तो 65 मार्क्स में अगर पेपर का स्तर आपका मॉडरेट स्तर का आता है पेपर, ठीक है, तो 65 को अगर हम डिवाइड करते हैं तो यहाँ पे आपको इसको डिवाइड करना है 50 प्लस, इसके ऊपर आप एरो लगा लीजिए। 50, 50 का मतलब ये है कि 65 मार्क्स में 50 मार्क 50 क्वेश्चंस तो आपको करने ही करने हैं, यानी कि 50 नंबर आपको लाना ही लाना है पैंसठ नंबर में। ठीक है, अगर पेपर मॉडरेट आता है तो भी आपका ये टारगेट होना चाहिए, इजी आता है तो भी ये टारगेट होना चाहिए, हाई लेवल का पेपर आता है, हाई लेवल का मतलब ये हो कि सारे क्वेश्चन हाई हो गए, तो भी आपकी कोशिश होनी चाहिए कि 50 तक पहुंच जाएं कम से कम, सेफ स्कोर के लिए और सिलेक्शन के लिए। बाकी 50 नंबर के ऊपर अगर आप जाते हो ये बहुत अच्छी बात है, अब जितना जाएंगे उतनी अच्छी बात है। ठीक है, 50 के ऊपर जाने का मतलब ये है कि आप 55 ला रहे हो, 60 ला रहे हो, तो ये आप सिलेक्शन के बेहद करीब हैं। ठीक है, ये स्ट्रेटेजी होनी चाहिए और इसी स्ट्रेटेजी पे हम काम करने जा रहे हैं। 50 नंबर तक का टारगेट हमारे चैनल पर होगा। TEST SERIES के माध्यम से सारी चीज़ें कराई जा रही हैं, Ebook आपको दिया जा रहा है, PDF content दिया जा रहा है, सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड करा जा रही प्रोवाइड करा जा रही हैं, जिसके अंतर्गत ये 50 नंबर तो आपको लाना ही लाना है। बाकी जो सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं, जो कुछ बच्चे होंगे जो मेहनत करेंगे, वो 50 के ऊपर लाएंगे और इन बच्चों को टारगेट करके अच्छे से इनके स्टडी पे फोकस किया जाएगा। ठीक है, ग्रुप में। इसके बाद में अगर हम बात करें कंप्यूटर सेक्शन का, तो कंप्यूटर सेक्शन में अगर हम देखें तो जूनियर असिस्टेंट का जो लेवल रहा है, अभी जो एग्जाम हुआ है उसमें आपने देखा होगा कि ये जो लेवल था कंप्यूटर सेक्शन का, ये मॉडरेट टू हाई लेवल था। ठीक है, 15 नंबर के क्वेश्चन वहां पे भी पूछे गए थे, तो यहाँ पे भी 15 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाने हैं। और यहाँ पे जो आपका टारगेट होना चाहिए ये 10 प्लस होना चाहिए। अब 10 प्लस के ऊपर अगर आप 11 लाते हैं, 12 लाते हैं, बहुत अच्छी बात है। 15 में 15 लाए ये तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है, सुपर डुपर हो गया। लेकिन अगर आप 10 प्लस लाते हैं तो आप सिक्योर मार्क्स की तरफ बढ़ रहे हैं, आपके सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा होते जाएंगे। यही हाल आपका यूपी स्पेशल में है। अगर 20 नंबर में आप यहाँ पे 20 प्लस 12 13 नंबर से ऊपर ला रहे हो तो फिर यहाँ पे आप सिक्योर की तरफ जा रहे हो, सिक्योर मार्क्स की तरफ तरफ जा रहे हो। अब यहाँ पे जो मैंने बात किया है ये आपका जो इजी टू मॉडरेट लेवल है, इजी टू मॉडरेट लेवल का अगर पेपर आता है तो इस स्तर की मैंने बात की है, ठीक है। अगर आपका जो पेपर है वो easy to moderate, easy to moderate का मतलब ये है कि कुछ क्वेश्चंस 30% ईजी रहेगा और लगभग 70% क्वेश्चन जो है वो मॉडरेट रहेगा। तो इजी टू मॉडरेट का मतलब ये है कि 30% क्वेश्चन ईजी रहेगा, 70% क्वेश्चन आपका टफ रहेगा। तो इस हिसाब से लगभग 50 प्लस आपको लाना है पंचायती राज व्यवस्था में, कंप्यूटर सेक्शन में आपको 10 प्लस लाना है और यूपी स्पेशल में आपको 20 प्लस लाना है। अब आप लोग ये मत कहिए कि हम 50 प्लस ही क्यों लाएं, 60 क्यों ना लाएं, पैंसठ क्यों ना लाएं। देखिए यही मैं कह रहा हूँ, ये जो एरो यहाँ पे मैं लगा रहा हूँ ये यही इंगित कर रहा है कि 50 प्लस तो लाना ही लाना है, आपको सिलेक्शन के लिए इतना चाहिए ही चाहिए। इसके नीचे अगर आप जा रहे हो तो आप सिक्योर नहीं हो, ये मैं आपको बता रहा हूँ। बाकी इसके ऊपर लाने के लिए ग्रुप में काम किया जाएगा, BEST STRATEGY पे काम किया जाएगा, ठीक है। अब देखिए पंचायती राज व्यवस्था में क्या-क्या पढ़ना है, टॉपिक डिस्कशन कर लेते हैं, बहुत ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाऊंगा। ये टॉपिक हमारे चैनल पर ऑलरेडी हो चुका है। यहाँ पे ये जो आपको, अ, ब्लू कलर में दिख रहा है, इन टॉपिक्स को ऑलरेडी पेड ग्रुप में कंप्लीट करा दिया गया है। वीडियोज यूट्यूब पे भी उपलब्ध है, ठीक है, आप सभी लोग देख सकते हैं। इसका प्लेलिस्ट बना दिया गया है, प्लेलिस्ट आप सभी लोग चेक कीजिए, सीक्वेंस से एक से लेके तीन वीडियोज आप सभी लोग चेक कर लीजिए, आपको कंप्लीट कंटेंट वहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद में पंचायती राज व्यवस्था का संवैधानिक आधार, उत्तर प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था संवैधानिक। देखिए अब ये जो क्लासेस आप देख रहे हैं ये दो से तीन दिन के अंदर कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि आने वाले दो तीन दिन में पार्ट वन आपका लगभग लगभग कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और बहुत ही बढ़िया तरीके से इसको हम लोगों ने कवर किया है, कुछ भी नहीं छूटा है ये। इसके बाद में आपका पंचायतों का वर्तमान स्वरूप, इसके अंतर्गत छह टॉपिक हैं और ये एक हफ्ते का टॉपिक रहने वाला है। एक हफ्ते के अंदर इसको भी खत्म कर दिया जाएगा, ठीक है, एक हफ्ता इसमें भी लगेगा। <clears throat> तो अगर हम बात करें ये टॉपिक जो है ये आपका, अ, अक्टूबर फर्स्ट वीक यानी कि लगभग सात अक्टूबर तक ये जाएगा, सात अक्टूबर तक का ये टॉपिक है। इसके बाद में अगर हम बात करें सात अक्टूबर यानी कि पंद्रह अक्टूबर तक ये जाएगा। ये मैं आपको स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ जो पेड ग्रुप में क्लासेस चलने वाली हैं उसमें किस हिसाब से हम लोग आगे काम करेंगे, रणनीति कैसे होगी, ताकि आप लोग कंफर्म रहें, आपको कंफर्मेशन रहे कि हाँ हाँ ये चीज़ें इतने टाइम तक कवर हो जाएंगी तो हमारी पढ़ाई इस हिसाब से चलेगी, ठीक है। तो ये पंद्रह अक्टूबर तक कवर हो जाएगा, ध्यान रखिए पंद्रह अक्टूबर तक इसको कवर करने की कोशिश की जाएगी। इसके बाद में पंचायती राज व्यवस्था को सशक्त करने के उपाय, ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और इसको भी लगभग एक हफ्ते, मतलब एक हफ्ते का अगर देखा जाए तो लक्ष्य हर एक टॉपिक पे रखा गया है। हर एक हफ्ते में आपको एक एक पार्ट खत्म करके दे दिया जाएगा और टोटल आपके पास कितने पार्ट हैं, छः पार्ट हैं। तो छः सत्ते बयालीस, लगभग कोशिश की जाएगी कि चालीस दिन के अंदर ये पूरा का पूरा कोर्स खत्म कर दिया जाए, ठीक है, ताकि आने वाले टाइम में जब TEST SERIES की बारी आए, जब एमसीक्यू क्वेश्चन प्रैक्टिस की बारी आए, तो आपके पास पर्याप्त टाइम हो और आप रिवीजन भी कर पाएँ इन सारी चीज़ों से, इन सारी चीज़ों को लेके। इसके बाद में रिवीजन क्लासेस भी स्टार्ट की जाएंगी। रिवीजन क्लासेस में आप जो आपने पढ़ा उन सब का बेटर तरीके से रिवीजन होगा, जिसमें हम लोग कंटेंट को सॉर्ट कर देंगे, ठीक है। तो वहाँ पे आप क्या करेंगे, वहाँ पे आप क्विक रिवीजन कर सकते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होगा वो क्वेश्चंस और वो फैक्ट आपको दिए जाएंगे, ठीक है। ये लास्ट टाइम की बात है, चालीस दिन के बाद की बात है। इसके ओके, इसके बाद बात आता है कि कंप्यूटर और यूपी स्पेशल कैसे कवर होगा, ठीक है। तो कंप्यूटर और यूपी स्पेशल आपको पता होगा कि इसमें उतने ज़्यादा टॉपिक नहीं है, ओके। और यूपी स्पेशल और कंप्यूटर का जो टॉपिक है ये आपको बीच-बीच में दिया जाता रहेगा। मैं ये नहीं कहूँगा कि रेगुलर बेसिस पे मिलेगा, लेकिन हाँ बीच-बीच में आपको इसके कंटेंट भी दिए जाएंगे। कोशिश ये रहेगी कि जल्द से जल्द इसको भी ख़त्म कर दिया जाए ताकि जो टाइम है वो आपके पास बचे और आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस पे अपना समय लगाएं, ठीक है। तो बीच-बीच में मैं कह रहा हूँ कि अल्टरनेट डेज पे या दो तीन दिन पे प्रत्येक सेक्शन में एक एक पीडीएफ डाल दिया जाएगा जो कि आपके टॉपिक से रिलेटेड होगा, ठीक है। तो इसमें उतने ज़्यादा टॉपिक नहीं है, इसको लेकर आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मेन मुद्दा आपका 65 मार्क्स है, बाकी इसके लिए भी आप टेंशन फ्री रहें, ऐसा नहीं कि इसको अवॉइड कर दिया जा रहा है, ऐसा नहीं है। हाँ, लेकिन यह है कि उतनी रेगुलरिटी आपको इसमें देखने को नहीं मिलेगी। दूसरी चीज़ ये है कि इसमें आपको वीडियो देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है, क्योंकि मुझे टाइम बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, क्योंकि पूरा फोकस पंचायती राज व्यवस्था के रिसर्च पे और उसके वीडियोस को अच्छा बनाने में लगता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको Ebook दे सकता हूँ, क्वेश्चंस प्रैक्टिस करा सकता हूँ, लेकिन यहाँ पे आपको वीडियो क्लास नहीं मिलेगा। और मेरे कहने का मतलब ये है कि आप इस पे ज़्यादा फोकस करें भी ना वीडियो के लिए, क्योंकि ये कंप्यूटर पूरा आपको फैक्चुअल पढ़ना है, यूपी स्पेशल भी आपको पूरा फैक्चुअल ही पढ़ना है। इसमें सिर्फ आपको नदी हो गया, पहाड़ हो गया, ठीक है, इस टाइप से एक दो, हाँ पहाड़ी क्षेत्र हो गया। इसके बाद में जो उत्तर प्रदेश का डिवीज़न है, जो भूभाग को बांटा गया है उत्तर प्रदेश में, ठीक है, मैदानी क्षेत्र हो गया, पर्वतीय क्षेत्र हो गया, इस टाइप से कुछ चीज़ें आपको ऐसी हैं जो आपको मैप के माध्यम से पढ़ना है। बाकी कुछ सारा का सारा जो मटेरियल है वो यूपी स्पेशल का पूरा का पूरा फैक्ट बेस्ड है, ठीक है। और जितना फैक्ट पढ़ के जाएंगे उतना आपके लिए ये दोनों सब्जेक्ट जो है वो आपको पॉजिटिव रिस्पॉन्स देंगे। अब देखिए, अब हम फीस की बात करते हैं तो बहुत सारे लोग कहेंगे कि चार सौ उनचास ज़्यादा है, तो उनके लिए भी एक ऑफर है, आप लोग परेशान मत होइए। देखिए, अगर आप लोग कंप्लीट बैच का ACCESS लेते हैं, कंप्लीट VPO BATCH का, जिसमें हम लोग आपको पंचायती राज SYSTEM, कंप्यूटर सेक्शन और आपका यूपी स्पेशल, ये तीनों चीज़ कवर कराया जाएगा और ये टीम वर्क होगा। तो टीम वर्क का मतलब दोस्तों आप समझ सकते हो कि दो लोग हैं ऑलरेडी मेरे पास, ठीक है, तो दोनों लोगों को कहीं ना कहीं मुझे पेमेंट वगैरह करना होता है, तो इसमें कुछ बचेगा नहीं। दो लोगों को इसलिए रखा गया है क्योंकि ये लोग पूरा का पूरा टाइम रिसर्च पे लगाएंगे, जहां से क्वेश्चन बन सकता है उसको निकालेंगे, जो टॉपिक निकल सकता है उसको निकालेंगे, कई जगह पे ये ध्यान देंगे कोई टॉपिक छूट तो नहीं रहा है, इनका यही काम होगा कि कोई टॉपिक छूटे ना, सारा इंपॉर्टेंट चीज़ें कवर हो जाए। तो ये एक तरह से टीम वर्क होगा, तो इसलिए मेरे हिसाब से $449 एक आइडियल प्राइस है।
जिसमें चैनल के हिसाब से जो सहयोग राशि हो सकती है वो भी हो सकता है, बाकी जो टीम वर्क है, जो टीम वर्क में लगना है वो भी वो भी हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में अगर इस पर भी बहुत सारे बच्चों को कुछ ज़्यादा लग रहा हो तो क्या है कि यहाँ पे मैंने SPECIAL BATCH रखा हुआ है कंप्लीट पंचायती राज SYSTEM के लिए। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको यूपी स्पेशल और कंप्यूटर सेक्शन नहीं लेना है तो वो ना लें, ठीक है। SPECIAL BATCH रखा गया है पंचायती राज SYSTEM के लिए, आप तीन सौ उनचास में इसको बाय कर सकते हैं, ठीक है। तीन सौ उनचास रुपये में आपको कंप्लीट पंचायती राज SYSTEM में जो भी चीज़ें यहाँ पे लिखी गई हैं वो सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी। कहने का मतलब ये है दोस्तों कि one of the best study material पूरा का पूरा फोकस रहेगा हमारा आने वाले दो तीन महीने में कि आपके सामने रख दिया जाए, कुछ छूटे ना, ठीक है। और अधिक जानने के लिए आप हमें व्हाट्सअप करें, जिसमें आपको बता दिया जाएगा सारी चीज़ें जो भी आपके डाउट्स हैं, कैसे आपको, अ, अ, पेड क्लासेस कहाँ मिलेंगी, टेलीग्राम पे मिलेगा, एप्लीकेशन पे मिलेगा, सब कुछ डिटेल आपको वहीं पे दिया जाएगा। आपको इस नंबर पर व्हाट्सअप करना है, ठीक है। तो ये, अ, जो बात है इसने, हाँ, ये जो वीडियो है ये आपको इन्फॉर्मेशन देता है हमारे पेड बैच के बारे में और जो हमारी स्ट्रेटेजी रहेगी आने वाले टाइम में इन syllabus और इन पैटर्न्स को लेके, ठीक है। तो वीडियो को बहुत लंबा नहीं करते हैं, अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो आप सभी लोग ओलंपियन बैच से जुड़ सकते हैं। ओलंपियन बैच नाम रखने के पीछे का कारण ये है, आपको पता होगा कि ओलंपियन बनना बहुत बड़ी बात होती है। देखिए आपके पास लगभग पंद्रह सौ प्लस सीटें हैं, लेकिन ओलंपियंस का टार-, ओलंपियंस का जो टारगेट होता है वो एक सीट पे होता है, यानी कि गोल्ड मेडल पे होता है। माइकल फेल्प्स हो गए, नीरज चोपड़ा हो गए, ठीक है, अ, अभिनव बिंद्रा हो गए, बहुत सारे ऐसे ओलंपियन हैं जिनसे आप सीख ले, सीख लेके एक सिलेक्शन पंद्रह सौ सीट में एक सिलेक्शन एक सीट आप पक्का कर सकते हैं। इनके पास सिर्फ तीन ऑप्शन होता है जिसमें टॉप की बात होती है, ठीक है, जो टॉप रैंकर होता है उसी की बात होती है। चंद्रमा पे पहली बार च-, अ, नील आर्मस्ट्रांग ने पैर रखा था, लेकिन बहुत कम लोगों को पता होगा कि सेकंड पैर किसने रखा था, ठीक है। तो ये बात टॉपर की होती है और यही यहाँ पे आपको पंद्रह सौ सीट में एक सीट लेना है, ये आपका लक्ष्य होना चाहिए, ठीक है। तो इसी, अ, बात के साथ में इस वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं अप-, अपनी क्लास में। जय हिंद।